Hello students, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम DELED Admission शेड्यूल के बारे में बात करेंगे और इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में भी बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है तीन तारीख को आपका प्रोस्पेक्टस आ जाएगा। तो प्रोस्पेक्टस हमारा आ चुका है। उसके बाद में साथ में जो है तीन से लेकर दस अगस्त तक आप लोगों की जो है एडमिशन फॉर्म की डेट है। उसके बाद में ग्यारह और बारह अगस्त को क्या है, आपके फॉर्म में एडिटिंग की डेट दी गई है। मतलब आप फॉर्म में एडिटिंग कर सकते हो अगर आपके फॉर्म में कुछ गलती हो गई है, स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह, डेट ऑफ बर्थ, तो आप उसकी करेक्शन कर सकते हो। इसके बाद में जो है आप लोगों की फोर्टीनथ अगस्त को जो है फर्स्ट रैंक डिस्प्ले हो जाएगी। आप लोगों की रैंक डिस्प्ले हो जाएगी फोर्टीनथ अगस्त को। सेवनटीन्थ अगस्त को आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट डिस्प्ले हो जाएगी। फर्स्ट मेरिट लिस्ट आने के साथ में ही सेवनटीन्थ अगस्त से लेकर नाइनटीन्थ अगस्त तक आप अपने कॉलेज में जाकर एडमिशन ले सकते हो जिनका भी फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नाम आया है। आप लोगों को दो दो सेट दो दो सेट अपने डॉक्यूमेंट्स के लेकर जाने होंगे कॉलेज में वेरिफिकेशन के लिए। इसके बाद में ट्वेंटी फोर्थ और ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त को आपकी सेकंड मेरिट लिस्ट आ जाएगी। उसी के साथ ये आपकी एडमिशन की डेट भी होगी सेकंड मेरिट लिस्ट वाले स्टूडेंट्स की। इसके बाद में ट्वेंटी सेवन्थ से लेकर थर्टी फर्स्ट तक, ट्वेंटी सेवन्थ से लेकर थर्टी फर्स्ट तक जो है आप लोगों की थर्ड मेरिट लिस्ट आ जाएगी और आप लोगों को अपने एडमिशन के लिए जाना होगा अपने कॉलेज में। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए होंगे वो मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, आप उसको देख लेना। इसके बाद में एक से छः सितंबर तक आप लोगों की जो है फिजिकल रिपोर्टिंग की डेट है। आप लोगों को अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने होंगे कॉलेज के अंदर, वहाँ पर जो है आपको वो जमा करने होंगे अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं सात से नौ सितंबर की। सात से नौ सितंबर की जो डेट है आपकी वो एडमिशन विड्रॉल के लिए हैं। अगर कोई स्टूडेंट्स अपना एडमिशन विड्रॉल कराना चाहते हैं उनके लिए। एक सितंबर को जो है आपकी मैनेजमेंट कोटे का नोटिफिकेशन आएगा। हर कॉलेज के पास जो है टेन परसेंट सीट्स जो है मैनेजमेंट कोटे की होती हैं प्राइवेट कॉलेजेस के पास। गवर्नमेंट में मैनेजमेंट कोटा नहीं होता, प्राइवेट में होता है। इसके बाद आपकी जो है दस से चौदह तारीख को Counseling_round के लिए फॉर्म भरे जाएंगे। Counseling_round के लिए जो फॉर्म भरे जाएंगे उसकी फ़ीस जो है थाउजेंड रुपीज़ है।
उसके बाद में सिक्सटीन्थ को जो है आप लोगों की Counseling_round में जिन जिन स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया है, फॉर्म फिल किया है, उनकी जो है लिस्ट डिस्प्ले होगी। उसके बाद में 16 और 17 सितंबर को आप लोगों की फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ जाएगी Counseling_round के स्टूडेंट्स की। वो अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाकर एडमिशन करा सकते हैं। ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ सितंबर को आपकी सेकंड मेरिट लिस्ट आ जाएगी Counseling_round के स्टूडेंट्स की। ट्वेंटी एट्थ सितंबर को जो है आप लोगों की नोटिफिकेशन आएगा अगर सीट्स बची हुई हैं आपके कॉलेज में तो। और 30 तारीख तक आप लोगों के जो है एडमिशन क्लोज हो जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि DELED से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। Thank you.